आयुर्वेद में कहा जाता है जिनका पेट सही है समझो वो सौ साल तक जी सकते हैं और जिनका पेट सही नहीं है उनके तीस साल उम्र में वैसे ही कम हो जाते हैं। वीडियो में बने रहिए, पूरी जानकारी लेके आई हूँ आपके लिए। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। तो कढ़ाई में हमें लेनी है तीन चम्मच अजवाइन और तीन चम्मच जीरा। हमें सिर्फ ये दो चीज़ें रोस्ट करनी है, बाकी जितनी चीज़ों का यूज़ किया है वो सारी हमें बिना भुने यूज़ करनी है। पेट की कितनी भी गंभीर समस्या हो, कितने भी आप दो दो तीन तीन दिन में फ्रेश होते हो या फिर आपके पेट में बहुत लंबे समय से kabj की समस्या है, आंतों पे बहुत बड़ी मोटी परत जम गई है गंदगी की, तो आप दो से तीन दिन में कितनी भी मोटी परत हो गंदगी की बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। हमें इसको रोस्ट कर लिया है, अब हम थोड़ा सा इसको कंटिन्यू चलाते रहते हैं। उसके बाद हमें करना क्या है, इसको ठंडा करके मिक्सी के जार में डालना है। आज की वीडियो में कुछ ऐसा बताऊंगी, आप खाना खाने के बाद उसे डेली खा लीजिए, ना तो आपको बवासीर होगी ना ही आपको kabj की समस्या होगी। अब मैं इसमें डालूंगी तीन चम्मच सौंफ। सौंफ को हमने भूना नहीं है, पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। पेट में कई बार जलन होती है ना, उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो हमने तीन चम्मच ही सौंफ का इस्तेमाल किया है और दो चम्मच डालेंगे हम इसमें धनिया, जो हम सब्जी वगैरह में डालते हैं ना, वो वाला धनिया सिर्फ दो चम्मच डालना है। बाकी सबकी मात्रा मैंने बराबर रखी है। तो हमें करना क्या है, इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है। तो दोस्तों हमने बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया है। अब बात आती है कि इसको लेना कैसे है। एक आप इसको पहले किसी बाउल में निकाल लें और हमें इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है, वो करना है हमें सेंधा नमक। तो हम उसे आधा चम्मच मिलाएंगे इसके अंदर, बहुत अच्छा होता है पेट के लिए। तो सेंधा नमक मिला लें इसके अंदर और इसको अच्छी तरीके से मिला के किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दें। और आप इसको सुबह सुबह ले सकते हैं, दिन में खाना खाने के एक या डेढ़ घंटे बाद ले सकते हैं। तो गरम-गरम पानी लेना है आपको एक गिलास। उसके बाद आपको एक चम्मच फुल भर के लेना है इस तरीके से। या तो आप इसे फाँक के खा सकते हैं, अगर फाँक के नहीं खा सकते हैं तो इसके अंदर डाल के अच्छी तरीके से इसे पहले घोल लें। उसके बाद हमें इसके अंदर एक चीज़ का यूज़ करना है जो हमारे पेट के लिए और हमारे शरीर के लिए, दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है दोस्तों, वो है जैतूनी नमक। ये अमेज़ोन पे आसानी से मिल जाता है, फ्लिपकार्ट पे मिल जाता है। एक गिलास पानी में एक चुटकी डालना है, इससे ज़्यादा इसकी मात्रा नहीं लेनी है। इसको अच्छी तरीके से मिलाएं और बैठ के सिप सिप करके पिएं, कितनी भी पेट में गंदगी हो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। दूसरा नुस्खा है, एक गिलास गर्म दूध लेना है। जिनको बवासीर की समस्या है, दो दो तीन तीन दिन फ्रेश नहीं होते हैं, पेट में बहुत ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम है, तो उनको करना क्या है, आधी चम्मच गर्म दूध में डालनी है सौंठ का पाउडर। ये आपको रात को लेना है, दिन में या सुबह बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि इसको लेने के बाद में आपको थोड़ी सी नींद आ सकती है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। दोस्तों यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है कि आपको घी मार्केट वाला नहीं लेना है, आपको वरना कुछ पेट में गड़बड़ी हो जाएगी। आपको घी घर का यूज़ करना है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो सिर्फ एक खजूर का इस्तेमाल करें, डायबिटीज़ नहीं है तो आप दो से तीन खजूर खा सकते हैं दूध के साथ, बहुत फ़ायदेमंद होते हैं ये भी पेट के लिए और पेट को साफ़ रखने के लिए और हेल्दी रखने के लिए। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी पसंद आए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।